ओके, सो काफ़ी टाइम बाद मैं फुल रिव्यू लेकर अपना वापस आ चुका हूं। जी हां, आज हम फुल रिव्यू करने वाले हैं अपने Google Pixel 7 को। और एक चीज़ मैं डेफिनेटली यहाँ पर बोलूँगा कि भाई पिछले काफ़ी टाइम से मैं हर फ़ोन को कुछ ही टाइम लाइक एक से डेढ़ हफ्ता पर्सनल फ़ोन की तरह यूज़ कर पा रहा था, लेकिन ये फ़ोन को मैंने लिटरली पंद्रह से ज़्यादा दिन हो गया यूज़ करते हुए एज अ पर्सनल डिवाइस। मैंने मतलब पिछले कुछ टाइम में ना सबसे ज़्यादा यही फ़ोन को इस्तेमाल किया है and I am literally frustrated with this phone. भाई बताता हूँ, सारी चीज़ें जानने वाले हैं इस वीडियो में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the full review of this Google Pixel 7। So let's begin. अब देखो, ये जो फ़ोन है मेरे पास आया था पंद्रह अक्टूबर को, ठीक है। तब से मैं इसको टेस्टिंग कर रहा हूँ अच्छे से। उसके बाद मैंने नौ दिसंबर को इसके अंदर अपना दोनों सिम कार्ड डाला, दोनों सिम कार्ड का एक ही सिम कार्ड लगता है तो एक ही सिम कार्ड डाला है। एंड तब से ये मेरा प्राइमरी डिवाइस है। मतलब पूरा एक्सपीरियंस अगर छोटे वर्ड में बताऊं तो I am not very satisfied with this phone. बहुत ही ज़्यादा मतलब एवरेज, बिलो एवरेज फ़ोन है, पचास साठ हज़ार रुपये का फ़ोन है, उसके हिसाब से एक्सपीरियंस मज़ेदार नहीं था। अब बताता हूँ क्यों। सबसे पहले हम बेसिक चीज़ों से बात करते हैं। तो देखो, बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ अगर डिज़ाइन वगैरह की, तो बिल्ड देखो पूरी एल्यूमिनियम में बनी है। एंड ये जो यहाँ पर पूरा बार है ये भी पूरा एल्यूमिनियम में और पूरा एक साथ बॉडी मतलब मिक्स्ड है यहाँ पर साइड का और कैमरे का मॉड्यूल। तो it looks very very nice, मतलब काफी जबरदस्त दिखता है एंड I grabber है फॉर श्योर। जितने लोग देखते हैं फोन को लिटरली बोलते हैं भाई हाँ कोई फोन है भाई जबरदस्त है, जो डिजाइन है वो जबरदस्त है और डिफरेंशिएटेड स्मार्टफोन है। मतलब कहीं पे भी आप लेके जाओगे ना तो कोई दूसरे स्मार्टफोन में मिक्स नहीं होगा, तो ये काफी अच्छी चीज है। बाकी फोन काफी मजबूत है भाई एंड 197 ग्राम का वेट है, मतलब छोटा छोटा फोन है, प्लस वेट भी थोड़ा सा अच्छा है ना, तो आपको डेंस फील होता है, मजबूत फील होता है आपको फोन, तो अच्छा लगता है। मतलब फोन का इन हैंड फील वगैरह भी काफी जबरदस्त है। एंड यहाँ पर जो ओवरऑल कैमरे के मॉड्यूल है ये भी काफी अच्छा दिखता है। बाकी गोरिल्ला ग्लास विक्टस का सपोर्ट हमको देखने को मिलता है आगे पीछे, बट आगे की कहानी थोड़ी सी अलग बताता हूँ थोड़ी देर में। I P sixty eight की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग देखने को मिलती है, तो सॉर्टेड है वो सब मामलों में। अब एक डिजाइन फ्लॉ मेरे को अजीब सा लगता है कि भाई जो गूगल है ये अपना वॉल्यूम रॉकर नीचे देता है, पावर बटन ऊपर देता है, तो यूज होने को थोड़ा सा आपको पाँच छह दिन लगेगा, लेकिन एक बार यूज हो जाओगे तो कोई टेंशन नहीं रहता है। वो तो वो सारी बेसिक चीज़ें तो हैं। लेकिन जब फ्रंट साइड की तरफ बढ़ूँ तो यहाँ पर हमको ये 6.3 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलता है। ये AMOLED Display है 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का और इसका 1400 निट्स का पीक ब्राइटनेस जाता है। एंड भाई डिस्प्ले की क्वालिटी इज लाजवाब, वेरी वेरी नाइस। आपको मजा आएगा यूज करने में, आपको कहीं पे भी ऐसा शिकायत नहीं आएगा कि भाई डिस्प्ले में कोई कमी है। मतलब कलर एक्यूरेसी जबरदस्त है, कॉन्ट्रास्ट वगैरह जबरदस्त है, कलर्स भी एकदम अच्छे पॉपी निकल के आते हैं। एंड सैमसंग का पैनल है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। मतलब ओवरऑल जो डिस्प्ले की क्वालिटी है एकदम लाजवाब, मजेदार डिस्प्ले है, आपको मजा आएगा। बट जो बेजल्स वगैरह है वो थोड़े से मतलब पचास साठ हज़ार रुपये का फ़ोन है यार, तो नीचे भी थोड़ा सा और यूनिफॉर्मिटी होती ना तो ज़्यादा मज़ा आता। बहुत थोड़ा सा चिन थोड़ा सा बड़ा है मेरे लाइकिंग के हिसाब से, but I don't mind, personally बता रहा हूँ, I don't mind. जो ओवरऑल डिस्प्ले का क्वालिटी है इज सुपर्ब। बाकी फ्रंट में हमको ये गोरिल्ला ग्लास विक्टस का सपोर्ट देखने को मिलता है and I really hate this, literally बता रहा हूँ। अब ये क्यों बोल रहा हूँ मालूम है, देखो यहाँ पर देखो, ये जो आप लोग यहाँ पर देख रहे हो ना, ये स्क्रैचेस है, जो छोटे छोटे स्क्रैचेस आते हैं ना, ये स्क्रैचेस यहाँ पर लगे हुए हैं, यहाँ पर भी लगे हुए हैं, बहुत सारे आपको मल्टीपल स्क्रैचेस देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो फोन है इसके फ्रंट में बहुत ही ज्यादा इजीली स्क्रैचेस आते हैं। अब स्क्रैचेस का उपाय क्या है? स्क्रीन प्रोटेक्टर। लेकिन अगर मैं इसके ऊपर ग्लास वाला स्क्रीन ग्लास लगाता हूँ ना, जो टेम्पर्ड ग्लास आता है, वो लगा लूंगा तो फिंगरप्रिंट स्कैनर काम ही नहीं करता है। तो उसको मैंने निकाला, एक बार लगाया, उसको कुछ टाइम यूज़ किया तो बिल्कुल काम नहीं करता। Like hundred percent of the time सिर्फ एक दो बार काम कर लिया, बैठ दी तो कर लिया, नहीं तो काम ही नहीं करता भाई, बहुत इरिटेटिंग हो जाता है। तो मतलब ऐसा हो जाता है कि भाई फिंगरप्रिंट स्कैनर ही नहीं है। उसके बाद जब ग्लास निकाला, मैंने बोला पन्नी वाला लगाता हूँ भाई, प्लास्टिक वाला स्क्रीन प्रोटेक्टर लगाता हूँ, शायद उससे अच्छे से चले। वो लगाया, उससे भी नहीं चल रहा भाई। जब स्क्रीन गार्ड निकाल दिया हूँ तभी फिंगरप्रिंट स्कैनर काम करता है। उसके बावजूद भी बहुत बार इशू देता है, वो मैं थोड़ी देर में बताऊंगा। लेकिन वो एक इशू है कि भाई जो डिस्प्ले का प्रोटेक्शन है पता नहीं किस टाइप की है भाई, इसके अंदर बहुत सारे स्क्रैचेस आते हैं। तो ये चीज़ आप लोग देख लेना। अगर आप स्क्रीन गार्ड लगाओगे तो फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं चलेगा, और अगर नहीं लगाओगे तो स्क्रैचेस आएंगे, तो दिमाग खराब यहीं हो जाता है, पहली बात। उसके बाद परफॉर्मेंस की बात करूँ तो यहाँ पर मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अंदर Tensor G2 देखने को मिलता है, UFS 3.1 का स्टोरेज देखने को मिलता है, काफी फास्ट है फोन, आपको कहीं से भी ऐसा स्लो फील नहीं होगा, एकदम मस्त। आपको डे टू डे टास्क में आपको लगेगा हाँ भाई आप कोई फ्लैगशिप लेवल का फोन चला रहे हो, आपको ऐसा कभी शिकायत नहीं आएगी कि भाई फोन कहीं से भी स्लो है। तो मेरे को उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, फोन काफी फास्ट फील होता है, ऐसा लगता है भाई हाँ चालीस पचास हजार रुपए के लायक का आप डे टू डे टास्क में आपको परफॉर्मेंस दे देगा। लेकिन गेमिंग में सिनेरियो सेम नहीं है। गेमिंग में डेफिनेटली आपको ऐसा फील होगा कि भाई लाइक कैजुअल आप गेमिंग करोगे तो थोड़ी देर बाद आपका फोन हल्का फुल्का हीट हो जाएगा, हल्का फुल्का क्या अच्छा खासा हीट हो जाता है, प्लस आपको फ्रेम ड्रॉप देखने को मिलता है। तो गेमिंग के लिए उतना अच्छा नहीं है, लेकिन जो डे टू डे परफॉर्मेंस है वो काफी मस्त है। बात करूँ स्मूथनेस की तो भाई 90 हर्ट्ज का जो स्मूथनेस है ये मेरे को काफी जबरदस्त लगा। मतलब मैंने सोचा था 120 हर्ट्ज होता तो मजा आता, लेकिन भाई मैंने इधर पर 120 हर्ट्ज को एक भी बार मिस नहीं किया। काफी अच्छा, काफी स्मूथ एक्सपीरियंस है भाई। Android 13 की वजह से काफी स्मूथ चलता है, एक एक एनिमेशन एकदम स्मूथ रहता है, मजा आता है। एक दो जगह मैंने कभी कभार जिटर वगैरह नोटिस किए, लेकिन उसके अलावा काफी स्मूथ एक्सपीरियंस था, जो कि काफी अच्छी बात है। बट अगर आप बढ़ू सॉफ्टवेयर की तरफ, भाई इसके अंदर Android 13 देखने को मिलता है, पिक्सल का वो खुद का जो गूगल का, बहुत मस्त है सॉफ्टवेयर, बहुत जबरदस्त है, एकदम क्लीन, कोई भी कचरा नहीं, ब्लोटवेयर नहीं, ऐड नहीं, सब मस्त है, ठीक है। लेकिन भाई इतने बग्स हैं, इतने बग्स हैं, मतलब लिटरली मेरे को कभी कभी फोन फेंकने का मन कर रहा था। अब देखो हुआ क्या, मैं आपको थोड़ा सा सिनारियो स्टोरी देता हूँ। अभी आप शायद ये देख रहे हो कि मैं न्यू ऑफिस पे मैंने शिफ्ट किया है, एक सिटी से दूसरे सिटी में। मैं मुंबई में रहता था एंड मुंबई से मैंने नवी मुंबई में शिफ्ट किया। और जब शिफ्टिंग का टाइम होता है ना, उसमें बहुत सारे काम रहते हैं एंड उसके बीच में ना मल्टीपल चीजें फोन से करनी रहती है। कंटिन्यूसली ब्लूटूथ लगा के मैं बात ही करता हूँ यूजुअली, जो ईयरफोन वगैरह नेकबैंड वगैरह होते हैं वो सब वो लगा के बात करना होता है, नेविगेशन यूज करना रहता है, बहुत मतलब हैवी यूज होता है फोन। एंड उस टाइम पे मल्टीपल टाइम ऐसा हुआ कि भाई इसका ब्लूटूथ डिस्कनेक्ट हो जाता था और मेरे को कॉल पे बात करनी नहीं होता था, मतलब ब्लूटूथ पूरा बंद करके वापस चालू करो तो ब्लूटूथ कनेक्ट हुए, मतलब एक ही ब्लूटूथ में नहीं, मल्टीपल ब्लूटूथ में मैंने चेक किया, मतलब मल्टीपल ईयरफोन्स में सब में, मतलब यही फोन का ही प्रॉब्लम है, वो चीज़ मैंने क्रॉस वेरीफाई करा। तो भाई क्या है, मतलब इतनी नॉर्मल सी चीज़ नहीं अगर काम कर रही है तो फिर कितना इरिटेटिंग हो जाता है वो चीज़। उसके बाद कितने बार मतलब जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है, अगर इसके ऊपर कोई भी स्क्रीन गार्ड लगा दो तो चलता ही नहीं है, मतलब एकदम बेकार है वो, एकदम मतलब समझ लो कि वो है ही नहीं, ना के बराबर। अगर आप पन्ने वन्ने निकाल दोगे तो शायद से थोड़ा काम करेगा, तो भी twenty to thirty percent of the time काम नहीं करता है भाई, तो फिंगरप्रिंट स्कैनर भी भूल जाओ। बाकी उसके बाद इतने बग्स भाई, इतने बग्स आपको मल्टीपल जगह पे बग्स मिलेंगे ना, मूड खराब हो जाता है। मतलब ऐसा लगेगा कि भाई क्या ही, मैं क्यों पचास हज़ार रुपया देके फंस गया यार ये फोन में, इतने सारे बग्स आए थे, तो मूड खराब हो ही जाता है। साथ में भाई जब आप इसको नॉर्मल यूज़ करोगे ना, इंस्टाग्राम वगैरह चलाओ तो भाई पूरा फ़ोन गर्म हो जाता है एकदम, मतलब नॉर्मल यूजेज में फ़ोन एकदम ओवर हीट का जैसा होने लगता है। और गेमिंग वगैरह हैवी टास्क करो, कैमरा वगैरह अगर आप धूप में चला लिए तो भाई हो गया इसका कल्याण, काफ़ी हीट होता है। मतलब इसके जस्ट अभी कुछ टाइम पहले मैंने Pixel 7 pro use किया एंड इसमें और Pixel 7 pro के एक्सपीरियंस में ज़मीन आसमान का फर्क है भाई। ऐसा लगता ही नहीं है दोनों में सेम प्रोसेसर है, सेम कंपनी ने बनाया हुआ है, सेम सॉफ्टवेयर है, मतलब क्या कैसे, मेरे को समझ में नहीं आ रहा भाई। इतना ज़्यादा स्टेबल एक्सपीरियंस मेरे को Pixel 7 pro में मिला इसके कंपेरिजन में, मतलब भाई क्या है ये, मेरे को लगा था भाई उसके जैसा ही मिलेगा, पचास हज़ार में वैसा एक्सपीरियंस मिल जाए तो मजा ही आता है।
देखो I think पचास हज़ार रुपये अगर डालना है तो भाई Pixel 7 मेरे हिसाब से सही नहीं है। इससे better I personally feel iPhone 13 की तरफ आपको जाना चाहिए। लेकिन अगर आपको एंड्रॉयड ही चाहिए then I would personally suggest you to go for Pixel 7 Pro. थोड़ा सा पैसा ज़्यादा रहेगा लेकिन you will get a much much smoother experience. And by the way guys, इधर जो व्यू प्रोडक्ट्स का आप लोग का ऑप्शन दिख रहा है, उधर पे जाकर आप लोग सारे प्रोडक्ट्स को चेकआउट कर सकते हो।
अच्छा चलो बहुत हो गई नेगेटिविटी, अब हम थोड़ा सा पॉजिटिव साइड की तरफ बढ़ते हैं जो है कैमरा। इसके अंदर 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, साथ में हमको 10.8 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिलता है। And I have to say cameras are pretty good in this phone, मतलब आपको कैमराज में शिकायत नहीं आएगी, कैमराज अच्छे क्वालिटी के है, मतलब आपका काम हो जाएगा पचास हजार रुपए के हिसाब से। भाई अगर स्पेसिफिकली बात करूँ तो low light performance is like killer भाई, मजा ही आ जाता है। बट आज भी मैं आपको बताता हूँ, अगर मेरे जेब में, दोनों जेब में फ़ोन है, एक में आईफोन रखा हुआ है, एक में ये पिक्सल रखा हुआ है, तो मैं कभी भी, मेरे को कोई भी इंपॉर्टेंट फोटो लेनी है ना, मैं आईफोन ही निकालूंगा, ये फ़ोन अभी भी पिक नहीं करूंगा, क्योंकि भाई इसकी शटर स्पीड अभी भी एंड्रॉयड की शटर जो है, मतलब जो आंख बंद करके भरोसा वाला सीन होता है ना, वो मैं एंड्रॉयड पे अभी भी ट्रस्ट नहीं कर सकता। उस मामले में आईफोन इज किंग, मतलब लिटरली मैं चल रहा हूँ, मेरे को फटाक से कोई फोटो लेनी है, फटाक से फोटो ले लूंगा, और मेरे को भरोसा होना चाहिए कि भाई ये फोटो एकदम शार्प रहेगी, कुछ भी इशू नहीं आएगा। तो मैं आईफोन पे ही, वो जो रिलायबिलिटी है ना वो आईफोन की अभी भी बेटर है, अभी भी ये लोग मैच नहीं कर पा रहे, जो मुझे पर्सनली पसंद नहीं है। अब चलते चलते मैं कोई फोटो लूंगा तो हिली भी आ जाएगी, तो वो मज़ा नहीं आता है, वो रिलायबिलिटी फैक्टर अभी भी है। लेकिन अगर आप मस्त एकदम ऐसे शांत मिजाज के आदमी हो, चलते रहोगे, ऐसे आराम से फोटो लेते हो, आप रुक रुक के ठहर के अच्छे से फोटो लेते हो, तो भाई उसमें आपको डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगा। फोटो की क्वालिटी ज़बरदस्त आती है, इवन वीडियोज़ की क्वालिटी भी अच्छी खासी आ जाती है। बट आईफोन के कंपैरिजन में अगर आप, मैं आईफोन के कंपेयर करूँ तो भाई आसपास भी नहीं है भाई। अल्ट्रा वाइड तो भूल ही जाओ, अल्ट्रा वाइड तो भाई इसका एकदम बकवास वीडियो बनाता है। सो ओवरऑल ठीक है, मतलब ऐसा आपका काम चल जाएगा। एंड्रॉइड में वन ऑफ द बेस्ट है, पचास हज़ार रुपये के हिसाब से अच्छा खासा है, लेकिन if you compare it with iPhone, अब जैसे आईफोन 13 से ही कंपेयर कर दो तो उसके सामने कुछ भी नहीं है भाई। बाकी फ्रंट फेसिंग कैमरास की बात करूँ तो, तो वो अच्छे हैं भाई, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है, ऐसा कोई बहुत ऐसा मिरेकल एक्सपेक्ट मत करना, लेकिन अच्छे हैं, काम चल जाएगा। उसके बाद अगर मैं बढ़ूँ बैटरी लाइफ की तरफ तो भाई इसके अंदर हमको चार हज़ार तीन सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। And I have to से भाई बैटरी लाइफ से I am definitely impressed. जिस हिसाब से छोटा फोन है, I was expecting कि भाई एक दिन तो नहीं चलेगा, शाम तक आते आते चार्ज करना ही पड़ेगा, लेकिन नहीं, अच्छा खासा फुल डे का बैटरी लाइफ आपको देखने को मिल जाता है और मस्त बैटरी लाइफ, आपको बैटरी लाइफ में कोई शिकायत नहीं आएगी। लगभग सात घंटे के आसपास का स्क्रीन ऑन टाइम आपको इजीली देखने को मिल जाएगा। एंड जैसे मैं बता रहा हूँ, देखो लो लाइट में फोटोज तो भाई क्या ही तगड़ी फोटो आती है, देखो क्या मस्त फोटो आती है लो लाइट में था भाई, फोटो की क्वालिटी एकदम तगड़ी होती है, मतलब आईफोन भी इतना अच्छा लो लाइट में फोटोज नहीं निकाल पाता है। बाकी स्क्रीन ऑन टाइम की बात करो, देखो seven hour forty five minutes, फिर इसके बाद थ्री आवर फिफ्टी थ्री मिनट्स। इसका स्क्रीन ऑन टाइम कैलकुलेशन का थोड़ा सा इशू अलग है, लेकिन अगर एवरेज बात करूँ तो सात घंटे के आसपास का स्क्रीन ऑन टाइम ये फ़ोन के अंदर हमको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे। एक दिन की इजी बैटरी लाइफ मिल जाती है। अगर आप हैवी यूज़र हो तो आपको शाम तक चार्ज करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप लाइट यूज़र हो तो मतलब सुबह तक चल जाएगा बैटरी, ऐसा समझ लो। विदाउट ऑलवेज ऑन डिस्प्ले बोल रहा हूँ मैं, एंड विदाउट गेमिंग बोल रहा हूँ। अब बात करूँ नेटवर्क वगैरह एंड कॉल क्वालिटी की, तो कॉल क्वालिटी में मेरे को कोई शिकायत नहीं भाई, कॉल क्वालिटी ज़बरदस्त है, आपको नेटवर्क वगैरह में कोई शिकायत नहीं आएगी। लेकिन इनिशियली कुछ टाइम ना, मतलब पहले मेरे को ऐसा लगा कि भाई नेटवर्क में बहुत इशू आ रहा है, बार बार कॉल ड्रॉप्स आ रहे हैं, लेकिन वो कुछ दिन बाद सही हो गया। आई थिंक वो जियो का इशू था, तो वो चीज़ सॉर्ट हो गई, तो मेरे को कॉल वगैरह में कोई इशू देखने को मिला। एक दो बार वी ओ एल टी गायब होते हुए देखा है मैंने, फिर उसके बाद वो सही हो जाता है अपने आप। तो मतलब ऐसा कुछ मेजर इशू नहीं था, कॉल क्वालिटी वगैरह ज़बरदस्त थी, कोई भी इशू नहीं था भाई कॉल क्वालिटी में। एंड नेटवर्क वगैरह की भी बात करूँ तो काफ़ी अच्छा था, लेकिन अभी भी 5G नहीं है बताओ इसके अंदर। <laughs> इतना टाइम हो गया 5G को लॉन्च होके, अभी भी इंडिया में इन लोगों ने अपडेट ही नहीं दिया 5G का, क्या अजीब सी बात है, I don't know. बात करूँ साउंड क्वालिटी की तो भाई हाँ, साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसी फ़ोन की, मतलब आपको लगेगा कि हाँ भाई एक आप फ्लैगशिप फ़ोन यूज़ कर रहे हो, साउंड क्वालिटी वो लेवल की है, ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। और साथ ही साथ हैप्टिक्स भी, हैप्टिक्स भी मतलब आपको आईफोन के लेवल के मिलेंगे, आपको लगेगा हाँ भाई आप फ्लैगशिप फ़ोन यूज़ कर रहे हो, मज़ेदार हैप्टिक्स है, तो अच्छा लगा मेरे को। बात करूँ सिक्योरिटी की तो भाई फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है इसके तो मैंने आपको कारनामे बताई दिए, नाइन्टी देखो ninety percent of the time काम ही नहीं करता है, और अभी तो कुछ भी स्क्रीन गार्ड वगैरह भी नहीं है, तो उसके बाद भी देखो कभी कभार नहीं काम करेगा, एकदम परफेक्ट लैंड होता तो काम कर देता है, नहीं तो भाई गया। देखो अभी काम किया। और फेस अनलॉक तो ठीक ठाक से काम कर जाता है, तो उसके सहारे समझ लो रह रहा हूँ मैं, तो मज़ा नहीं आया। फिंगरप्रिंट स्कैनर भाई बेकार है इसका, अभी भी मैं ये चीज़ बोलूँगा। बाकी भाई इसके अंदर डेडिकेटेड हमको सिक्योरिटी की चिप देखने को मिलती है, I think Titan M two करके है वो चिप, तो वो चिप के सहारे मतलब आपको ऐसा एक तगड़ी सिक्योरिटी मिल जाएगी, तो आपको सिक्योरिटी के लिए टेंशन नहीं है भाई, काफ़ी सेफ एंड सिक्योर फोन है। बट गूगल का है तो टेंशन लेने की ज़रूरत है भी नहीं यहाँ पर सेफ्टी के मामले में, अगर आप गूगल पे ट्रस्ट करते हो तो। सो या सो ओवरऑल अगर बात करूँ, अगर मैं इसको आइसोलेशन में भी देखूँ ना गाइज, तो आई डोंट थिंक सो पचास हज़ार रुपया साठ हज़ार रुपया अभी के टाइम पे डालना वर्थ है भाई। बहुत बग्स है और बहुत इश्यूज आते हैं, मेरे को पर्सनली बहुत इश्यूज आए, बाकी किसी को आए हों या ना आए हों उसका मेरे को गारंटी नहीं है, लेकिन भाई मैं जितना यूज़ किया हूँ मेरे को तो मज़ा नहीं आया। एंड मैं अपने खुले दिल से रिकमेंड नहीं कर सकता। अगर पचास हज़ार रुपये डालना होगा तो मैं किसी को भी आईफोन ही रिकमेंड करूँगा आज की डेट में, थर्टीन वगैरह। इसमें मेरे को मज़ा नहीं आया यार, क्या ही बोलूँ। मतलब Pixel 7 pro यूज़ किया था ना मैंने, तो यार जो दिल खुश हुआ था, जो मन कर रहा था भाई इसको फुल रिकमेंड करूँ, वो लेवल का रिकमेंडेशन इसमें से नहीं निकल गया रहा। तो यही बात है भाई, बाकी तो ठीक है, मतलब चल जाएगा। सो या आई होप गूगल ये सारी चीज़ें जो हैं उसको सॉर्ट आउट करे। बाकी तो इतना ही था। Thank you so much for watching this video guys, bye.